हेलो एवरीवन, तो गाइस आज हम बना रहे हैं काले चने की बहुत ही टेस्टी सब्जी, जो कि गाइस आप पूड़ी, रोटी, पराठा किसी के साथ भी खाओ बहुत ही टेस्टी लगता है गाइस। तो चलिए इसे हम बनाते हैं गाइस। तो इसे बनाने के लिए हमने रात में ही चने को भिगो दिए थे और ये सुबह तक फूल के रेडी हो गए हैं बनाने के लिए। तो गाइस ये चने जो है ये मीडियम साइज वाले चने हैं, छोटे साइज के नहीं हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने इसमें डेढ़ गिलास के करीब में पानी डाला है, जिससे कि ये अच्छे से पके। और इसको डालने के बाद गाइस हम इसे कुकर में पकाने वाले हैं। तो हमने इसे कुकर में डाल दिया है चने को और इसको बनाने के लिए हम दो सीटी लगाएंगे तब ये चने पकेंगे। तब तक गैस को ऑन करते हैं और इस पे हम रख देंगे कुकर को। तो हम इसमें डालने वाले हैं कुछ मसाले खड़े। तो इसे डालने के लिए हम सबसे पहले सूती का कोई भी कपड़ा ले लेंगे, जो कि आप देख सकते हो हमने लिया है। और इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे, जैसे कि हम दालचीनी का एक टुकड़ा डाल रहे हैं, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, कुछ लौंग है और इसमें हम डाल रहे हैं कुछ दाने काली मिर्च के, दस बारह दाने हैं और सबको बांधकर हम इसी कुकर में डालने वाले हैं। तो गाइज इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो एक बार इस तरीके से भी ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छा लगेगा इसका स्वाद। तो इसे बांधकर गाइज हम कुकर में डालेंगे और इस मसाले को फेंकना भी नहीं है, इसे हम बाद में यूज करेंगे। तो हमने इसकी एक पोटली रेडी कर ली है और अब हम इसे कुकर में डाल देंगे। तो कुकर में डालने के बाद जब ये सीटी लग जाएगी गाइज तो इसे निकाल लेना होता है। और इसमें हम डाल रहे हैं एक चम्मच से थोड़ा सा कम ही, आधा चम्मच के करीब में हमने डाला है नमक। और इसको ढककर हम दो सीटी आने देंगे मीडियम फ्लेम पे। और जब दो सीटी आ जाएगा तब तक हम प्याज कट कर ले रहे हैं। तो हमने एक बड़ा साइज़ का प्याज लिया है, इसे छील कर हम कट कर लेंगे। अगर मीडियम साइज़ के प्याज हैं गाइस तो आप दो भी कट कर सकते हो। और इसे बारीक हम कट कर रहे हैं जिससे कि ये बहुत ही अच्छा ग्रेवी रेडी होगा। और इसके बाद हम कुछ कलियां लहसुन के लिए हैं, इसे भी कट कर लेंगे। एक इंच के करीब में हमने अदरक का टुकड़ा लिया है, इसे छीलकर हम इसे भी कट कर लेते हैं। तो इसको हम पेस्ट बनाएंगे गाइस। तब तक कुकर में दो सीटी लग गया है तो हमने इसे गैस से उतार लिया है। थोड़ा ठंडा होने के बाद हम इसे ओपन करते हैं। तो आप देख सकते हो कि जो चना है गाइज वो पक गया है, बिल्कुल खड़े चने हैं लेकिन अंदर से पक गए हैं, यानी ये रेडी हो गए हैं। तो अब हम इसे तड़का लगाएंगे। तो ये रेडी हो गया है। अब हम इसमें से जो पोटली है उसे निकाल लेंगे। तो इसे निकाल कर गाइस फेंकना नहीं है बिल्कुल भी, जो मसाले हैं उसे हम निकाल लेंगे और इसे पीस लेंगे। तो हमने एक जार लिया है और इसमें हम डाल रहे हैं जो अदरक कट कर किए थे और लहसुन उसे, और इसके बाद थोड़ा सा जीरा डालेंगे एक चम्मच के करीब में, दो तेज़पत्ता डाल देंगे। और जो मसाले थे ना जो हमने उबाले हैं कुकर में, तो वही खड़े मसाले निकाल कर हम इसमें डाल देंगे। इससे जो मसाले हैं वो वेस्ट भी नहीं होंगे और जो इसका पूरा फ्लेवर है वो भी मसालों में आएंगे और अलग से हमें ये मसाले डालने नहीं पड़ेंगे। तो सारे मसाले को हमने जार में डाल दिया है और इसके बाद हम इसे पीस लेंगे बारीक पेस्ट में।
ये मसाले जो है इसका आधा फ्लेवर जो चने में चला गया है और आधा मसाला ग्रेवी में चला जाएगा। तो हमने ऊपर से कुछ धनिया के पत्ते डाले हैं। थोड़े से चने डालकर हम इसे बारीक पेस्ट रेडी कर लेंगे जो कि मसाले में ग्रेवी का काम करेगा गाइस। तो अब हम गैस को ऑन करते हैं और इस पे रखेंगे कढ़ाई। तो कढ़ाई में हम गाइस सरसों का तेल डाल रहे हैं, अपने अकॉर्डिंग आप डाल लीजिएगा। और इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे तड़के के लिए, दो सूखी लाल मिर्च डाल देंगे और इसमें हम डाल रहे हैं जो कटे हुए प्याज है उसे, इसे डालकर हम भूनेंगे जब तक कि प्याज गोल्डन कलर पे ना आ जाए गाइस। तो मीडियम फ्लेम पे हम इसे भून रहे हैं, थोड़ा सा टाइम लगेगा। और ये भूनकर गोल्डन कलर पे जब आ जाए तो जो पेस्ट हमने रेडी किया है उसे इसमें डाल देंगे। तो अभी देखने में ये थोड़ा ग्रीन कलर पे है क्योंकि इसमें हमने धनिया डाला है, लेकिन बाद में ये अपने कलर पे आ जाएगा। तो इसे मिक्स कर हम थोड़ा सा भुनेंगे जिससे कि जो लहसुन अदरक है उसका भी टेस्ट अच्छा फ्लेवर आए। और इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल रहे हैं, थोड़ा सा लाल मिर्च डाल रहे हैं, अपने अकॉर्डिंग आप डाल लीजिएगा। और इसमें हम डेढ़ चम्मच के करीब में धनिया पाउडर डाल रहे हैं और बाद में हम थोड़ा सा ये गरम मसाला डाल रहे हैं और इसे डालकर हम मिक्स कर लेंगे। तो बहुत ही अच्छे से ये मसाले भूनना है गाइस, जिससे कि फ्लेवर बहुत ही अच्छा आए। और इसे भूनते हुए हमने थोड़ा सा पानी भी ऐड किया है। और इसके बाद हमने ऊपर से डाला है जो टमाटर की प्यूरी है, दो तीन टमाटर लेकर इसे प्यूरी बना लिए थे। और इसके बाद हमने इसे मिक्स करके भूना है जब तक कि ये ऑयल ना छोड़ दे। तो इसे भूनने के बाद आप देख सकते हो कि थोड़ा-थोड़ा ऑयल रिलीज हो रहा है, यानी कि मसाले हमारे भून के रेडी हो गए हैं। तो जो चने हैं उसे हम अब इसमें डाल देंगे। और इसे डालने के बाद गाइस इसे बहुत ज़्यादा अब पकाना नहीं है, थोड़े देर के लिए उबलने के लिए हम छोड़ देंगे। इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है गाइस। तो इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा कसूरी मेथी जो कि फ्लेवर को दुगना कर देगा। और इसमें हम डाल रहे हैं थोड़ा सा चाट मसाला और इसके ऊपर हम डाल रहे हैं काला नमक। तो आप चाहो तो थोड़ा सा वाइट नमक भी डाल सकते हो रेगुलर वाला। और इसे डालकर हम मिक्स कर लेंगे। तो इससे बहुत ही अच्छा चाट मसाले से फ्लेवर आता है इसका। और इसको मिक्स करने के बाद हम मीडियम फ्लेम पे इसे पकने के लिए थोड़े देर के लिए छोड़ दिए, मुश्किल से दो तीन मिनट के लिए। और लीजिए गाइज, मसाले बिल्कुल रेडी हो गए हैं, यानी कि हमारी सब्जी बहुत ही टेस्टी बन के रेडी हो गई है। तो गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसे गैस से हमने उतार लिया है। और अब हम इसमें एक तड़का देंगे जिससे कि इसका टेस्ट डबल हो जाए। तो हमने एक तड़के वाला छोटा सा कलछुल लिया है और उसमें एक चम्मच घी डालेंगे। थोड़ा सा इसमें हमने हींग डाला है और इसके बाद अदरक के थोड़े से कतरन डाल देंगे और दो हरी मिर्च डालकर हल्का सा इसे मिक्स करना है जैसे कि ये जले ना। और इसके बाद हम इसे गैस से उतार लेंगे गाइज, इतना काफ़ी है। और इसे हम उसी चने में तड़का ऊपर से लगा देंगे जिससे कि टेस्ट इसका बहुत ही अच्छा आता है गाइज।
और इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो मिक्स करने के बाद गाइस ये रेडी हो गया है हमारा काले चने की बहुत ही टेस्टी सब्जी गाइस, और ये बहुत ही अच्छी बनती है। तो अगर आपको पसंद आए तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसे रोटी, पूड़ी, पराठा या फिर चावल के साथ भी खा सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगता है गाइस। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। कमेंट करके बताइएगा कि कैसे बने हैं। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव।